नमस्कार, mynettv में आप सभी का स्वागत है। आज हम पहुंचे हैं हाड़ाबोई, जहां पे जो है एक स्थानीय इशू है स्थानीय रोड को लेकर के। लेकिन सबसे बड़ी बात वही कि किसी भी क्षेत्र के विकास के लिए सड़कों का होना कितना आवश्यक है। जो जीवन रेखा है, जीवन रेखा के ऊपर कहते हैं कि जो वहाँ के स्थानीय लोगों का जीवन है वो किस तरह से आगे बढ़ेगा, ये सारी गतिविधियाँ उसी बात को लेकर के जो उसके ऊपर आश्रित करती है। लेकिन यहाँ पे एक ऐसा विषय जनसाधारण से जुड़ा हुआ कि वहाँ के लोगों के लिए जो मेन रोड से जो उनके लिए रोड जा रहा है, गांव वैंश तक जो रोड जा रहा है, उस रोड के ऊपर जो है उनका आपसी विवाद हो गया है। अभी उपमंडला दंडाधिकारी के माध्यम में उनका ज्ञापन भी गया है, वहाँ पे उनका केस लंबित पड़ा है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। बातचीत करते हैं वहीं के स्थानीय निवासियों से कि किस बात को लेकर के इनका आपसी विवाद है और क्यों जो है रोड के ऊपर जो है जो हमारे जीवन को आगे ले जाने में किसी भी तरह से किसी समाज के विकास को करने के लिए एक उपयुक्त माध्यम रहता है, उसमें जाकर के कहाँ पे अड़ंगा अटक गया। क्योंकि यदि बात की जाए इस गांव की, जहाँ तक हमने इसको जांचा है, परखा है, देखा है, क्योंकि अभी तक यदि क्षेत्र को विकास की दृष्टि से आगे ले जाना है तो वहाँ पे सबसे बड़ा तथ्य जो है अब देख करके जो सामने आ रहा है कि वहाँ पे जो ज़मीनें बंजर पड़नी शुरू हो गई है। कारण केवल मात्र एक ही मुख्य तौर पे मुख्य धारा से जुड़ने के लिए जो हमारी जो लाइफ लाइन है, रोड है, उसी के ऊपर अड़ंगा आ गया है। बातचीत करते हैं, एक स्थानीय बुजुर्ग है जो यहाँ पे जो है ज़मीन के मालिक है। सबसे पहले तो मैं आपका mynettv पे स्वागत करता हूँ। आपका नाम क्या है और आप कहाँ के रहने वाले हैं?
तुलसीराम है जी, हाड़ाबोई रहने वाले।
तुलसीराम जी हाड़ाबोई के रहने वाले हैं। मैं आपसे जानना चाहता हूँ सर जी कि आपकी आयु कितनी है?
<clears throat> महाराज तिरानवे साल।
तिरानवे साल उम्र हो गई आपकी।
जी महाराज।
तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपने बहुत सारे सावन देख लिए ज़िंदगी के कि आपके गांव तक रोड नहीं था, रोड को आपने गांव तक पहुंचाने के लिए प्रयास किए और आज आपने विवादों में इसको ला दिया, तो क्या कारण मानते हैं आप?
जी महाराज। ये कारण ऐसा हुआ, ये मैंने कहा यार तू उधर थोड़ी सी है ना, आगे कितने टोल है।
जी जी। जी जी।
और एक बोलता है कि मेरे मैं उंगल नहीं देता है।
जी।
अच्छा उंगल नहीं दिया तो हमने किया कि यार आगे भी हरा गांव जो है आगे बहुत आदमी है, तो इसलिए जो हमने नुकसान किया तो आप खुद देखें इसी खेत से मैंने नीचे से दिया, तब आगे जाना पड़ेगा।
जी। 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 तो जमीन ये जानना चाहता हूँ कि आप इस विवाद को सुलझाने के लिए क्या चाहते हैं कि क्या हल निकलना चाहिए?
ये जी हमने पहले चार महीने लगाए समझाने के लिए, समझा जी, वो उसने नहीं दिया, फिर वो नहीं दिया नहीं दिया तो मैंने देखा आगे गांव भी है ना कि यार वो हाड़ा गांव में जो है तो रोड बंद नहीं होना चाहिए, इसलिए जो है तो इसमें सरकार का पैसा भी लगा हुआ है, हमारा भी लगा हुआ है, तो हम इस यहाँ से ले जाए तो आगे इन गांव के भी शोभा होए, है ना जी।
जी। जी। जी। जी। जी।
तो एक बोलता है कि मैं तो उंगल नहीं देता हूँ।
जी जी।
आप देखें हमारा नुकसान किस लिए, इस इन पब्लिक के लिए कि हमने अपना खोल खाम भी ढाले,
जी जी।
पर डालियाँ बूटियाँ लगाई हुई थी वो भी की ख़त्म।
जी। जी जी।
ये इसलिए किए कि भाई शर्म है। अरे इस गाँव में ठगड़ा भी है कोई। ठगड़ा मैं है तिरानवे साल का इसलिए जो है तो मैंने अपना नुकसान किया पर कितना का आगे पब्लिक का भला करे।
जी धन्यवाद वाले हैं।
जी नमस्कार, मेरा नाम हेमचंद है। आपका स्वागत है हाड़ाबोई में।
जी।
और पूछिए जरा क्या सवाल है आपका?
हेमचंद जी मैं आपसे जानना चाहता हूं कि पहले तो रोड्स नहीं थे गांव में लेकिन बड़ी मुश्किल से आपने यहां तक रोड पहुंचाया।
जी जी।
दिक्कत क्या है आप लोगों का ये विवाद क्या है?
विवाद ऐसा था जी, जब शुरू में रोड निकला मेन रोड से, आपने तो देखा है अभी आते आते, तो ये ऊपर से था, ऊपर से था, ये आप करेंगे शायद इसको कवर अभी, तो ऊपर से था।
जी जी जी।
फिर ये पीडब्ल्यूडी को दे दिया जी रोड, दस लाख रुपए इसके लिए सैंक्शन भी आ गई थी तो पक्का करने के लिए, लेकिन उसके लिए चाहिए थे कम से कम ग्यारह फुट, तो हमने नौ फुट के करीब तो दे दी थी।
जी।
पहले तो फिफ्टी फिफ्टी बोला था इनको देने के लिए, बाद में हमने कहा कि कोई बात नहीं, अगर फिफ्टी दे दो फुट तो दे दो ताकि हम इसको मेटल कर सके।
जी।
इन्होंने नहीं दी जी, नहीं दी तो हमारे बुजुर्गों ने फिर इनकार कर दिए। फिर काहे को देनी इनको फैसिलिटी, जब ये अपनी ज़मीन ही नहीं दे रहे हैं तो ना समाज में बैठते हैं, जब गांव की मीटिंग होती है ना बैठते हैं, तब उसी खेत से, यही खेत है ना जी, जो ऊपर से भी और फिर वहाँ से काट करके यही खेत, ये इसी खेत से हमने आगे आगे भी गांव है, उस गांव के लिए हमने दे दी।
जी।
हाँ जी।
तो अभी जो है ये मामला उपमंडल दंडाधिकारी के अधीन है और आज आप यहाँ पे स्थानीय जो पटवारी है वो मौके पे आए थे, तो आप इसका जो है समाधान क्या चाहते हैं कि किस तरह से इसका समाधान निकलेगा, क्या चाहते हैं आप?
जी। जी। देखो तो समाधान तो समाज में अगर बैठें तो निकल सकता है, कोर्ट के माध्यम से मुझे नहीं लगता कि इसका कोई समाधान होगा, क्योंकि ये ज़मीन हमारी है, मलकियत है।
जी। जी।
अगर नहीं देनी है तो उस, उसमें तो ऐसा तो नहीं है कि क्या है। हाँ, जब दे दी सभी ने, हामी भर दी, समाज ने बोला हाँ ठीक है, तो इन्होंने नहीं दी तो फिर इनको तो ऐसा होना ही था।
जी। रहने वाले हैं और इस रोड के विवाद को लेकर के आपका क्या मानना है?
जी सर नमस्कार। पहले तो मैं अपनी ओर से और हाड़ाबोई की सभी जनता की ओर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं यहाँ हाड़ाबोई जीपी में आने का। इसमें सर ऐसा विवाद हुआ, जैसे हमने ये रोड निकाला है, जब ये पहले निकला था तो इसमें सारे गांव वाले इकट्ठे हुए, फिर रोडों रोड को जो है सबने प्यार से निकाला। तो उसके उपरांत ऐसा होता है कि जैसे हमारे एक लाख रुपए सांसद निधि से आता है, तो हमारी ज़मीन जहाँ से लगी है ये तुलसीराम जी की और मेरी टेकचंद की और शिवदयाल जी की और आदि परिवारों की। तो उसमें विवाद इस तरह से हुआ कि हम लोगों ने इसमें अ, अ, सरकार के पास जाकर अपने, हमारे पास जो उसका क्या नाम भी है यहाँ पे, जो मैं आपको बता सकता हूँ इस बारे में, ये देखिए, ये जीपी बोही से जो है, तो देखिए आप इसको पढ़ लीजिए। इस रोड के बारे में हमने सैंक्शन पैसा करवाया है माननीय एमएलए से, तो जिसके उपरांत ये एक दो परिवार या जि, जितने भी हम लोग यहाँ रहते हैं और वो लोग भी वहाँ एकत्रित थे, ग्राम सभा के माध्यम से ये चला। तो जब यहाँ एकत्रित होकर ग्राम सभा में जब इसको हमने अ, मतलब इस बोई लिंक रोड के बारे में प्रस्ताव रखा तो उन्होंने इसमें स्वीकृति दे दी है।
नहीं, वर्तमान में जो आपका विवाद चल रहा है, विवाद से कोई भी काम जो है हल नहीं होगा।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
आप इसके हल के लिए क्या चाहते हैं, इसका समाधान कैसे हो?
हाँ जी। देखो जी, ऐसा हुआ 2020 के आसपास ये इन लोगों ने है केस किया हमारे ऊपर, टेकचंद और हेमचंद और दिनेश कुमार, जबकि हमारे बीच में अठारह लोग जो है इस मीटिंग के लिए हमने बुलाए हैं। मीटिंग में अठारह लोग आए हैं, उनके भी हमारे पास जो है यहाँ साइन पड़े हैं, देख लीजिए आप सर, साइन पड़े हैं। तो और पंचायत के पंचायत के लिए भी मैं हमने ये प्रस्ताव भेजा है इस बारे में कि भाई इसमें ऐसी ऐसी म, अ, मतलब अपनी ज़मीन को देने में आनाकानी कर रहे हैं। उसके बावजूद भी हम लोगों ने हेमचंद पवार जी है, दिनेश जी है, और इनके पास जाकर हमने दिनेश जी को भेजा, यार मामले को सुधारो और यहाँ पे जो है फिफ्टी मरने दो, आठ फुट हमारी है तो दो फुट दे दो या एक फुट ही दे दो, लेकिन एक फुट भी जगह इन्होंने नहीं दी है। किशोरी लाल ने एक फुट भी जगह देने के लिए इनकार कर दी है कि एक फुट तो दिनेश जी के पास जो।
मैं आपसे खाली इतना जानना चाहता हूँ कि जो हुआ सो हुआ, लेकिन आने वाले समय में आप समाधान करना चाहते हैं तो आपके पास क्या मार्ग है कि समाधान कैसे होगा?
हाँ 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 जी हाँ जी हाँ जी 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 जी। देखिए दे, देखिए ना सर, इसमें जो है दस लाख रुपए पीडब्ल्यूडी विभाग को भी आया था इसमें सैंक्शन होके, जो इसमें इसी कारण से नहीं लगा क्योंकि उसमें विवाद ऐसा हुआ कि पीडब्ल्यूडी विभाग के एसडीओ जे साहब भी आए हैं, उन्होंने भी इसका निरीक्षण किया है, देखा है, तो उन्होंने भी ये बताया फिफ्टी फिफ्टी कर लो भाई, उसमें ज़्यादा आ रही थी सबकी, तो हमारी समतल ज़मीन है जनाब, जो समतल ज़मीन है हमारी, तो इसमें उन्होंने फिर विभाग ने भी कहा चलो दस ही फीट दे दो, स्लाइडिंग तो होगी नहीं आपके इस ज़मीन में, ये प्लेन एरिया अच्छी बात है, कल के लिए आप सबको सुविधा होगी।
जी।
तो फिर जो ये विवाद चला है, जैसे आप बोल रहे हैं, ठीक बात है आपके, ठीक प्रश्न किया आपने, जो विवाद चला है ये हमने फिर इस तरह से किया है, जिस खेत से ये रोड पहले गया था तो उसी खेत के निचले भाग से हमने रोड को निकाला। उसमें हमारी लैंग्वेज में बोलते हैं सर के तीन खंभियाँ और दो खड़ चला गए और पंद्रह सोलह बीघे ज़मीन हमारी गई है इसमें, जो हमारे को एक परिवार के पीछे इतना नुकसान उठाना पड़ा।
देखो आप कितनी बड़ी बात है है ना? तो ज़मीन तो एक राष्ट्रपति भी नहीं ले सकता एक इंच तो हमने सब गाँव वालों ने मीटिंग की और उसके बावजूद हमने इस रोड को निकाला है, जिसमें आज रोड बंद नहीं है, रोड चालू है और जो आगे हमारा गाँव है जहाँ मेरा भी घर आता है तो वहाँ तक रोड जो है निकाल दिया गया है। उसमें कुछ एक धनराशि हमने खुद अपने आप दी है, जिनकी भी जो जो भूमि मालिक है और उसके उपरांत इसमें जो ज़मीन के ऊपर जो विवाद चल रहा था तो हमारे भाई एक आज हमारे बीच में नहीं है। उसकी आत्मा को शांति का दान प्रदान करे, उसका नाम देवेंद्र था। लेकिन उसने कहा कि यहाँ से रोड अगर जाता है नीचे से तो हमको आपके घर तक, मेरा नाम टेकचंद है और वहाँ पे वहाँ तक एमबी बन गई है इसकी, रोड की, जो ये नया रोड भी है। तो वो ये रोड आजकल बंद नहीं है सर, रोड खुला है, ये तो हमारी सिलेबस से बाहर है बात की भाई रोड बंद।
नमस्कार जी, मेरा नाम नीम प्रकाश है। मैं मैं स्थानीय निवासी ग्राम पंचायत हाड़ाबोई।
जी।
सर, ये विवाद चला हुआ काफ़ी टाइम से चला हुआ है।
जी।
पहले ये रोड यहाँ तक था, पीछे था, इसी खेत से पीछे से रोड निकला, लेकिन बीच में जब जैसे इसके लिए धनराशि उपलब्ध की गई दस लाख की, जो माननीय एमएलए साहब ने दी, तो उसके उपरांत ये विवाद ज़्यादा बढ़ गया।
जी।
जो हमारे जो दूसरे लोग थे उन्होंने इसमें तर्क वितर्क कर दिया कि हम जो है एक इंच भी भूमि जो है रोड के लिए नहीं देंगे, चाहे इसको बंद कर दें। तो उसके बाद हमारे जो बुजुर्ग हैं, हमारे जो फादर है, उन्होंने ये निर्णय लिया कि हम जो है इनकी ना भूमि लेते हुए साइड से रोड निकाले, जो कि आगे तक जहाँ तक हमने ले जाना था, जो हमारा घर आगे पड़ता है पर दड़ेच नाम जो नाम है, वहाँ तक ये रोड जो है आज भी चालू रोड है।
जी जी। मैं आपसे खाली इतना जानना चाहता हूँ कि समाज में जब हम जाते हैं या कहीं पे भी तो वहाँ पे प्रश्न उठता है कि आपके क्षेत्र के विकास के लिए सड़क का होना ज़रूरी है, लेकिन आप इस दर्द को झेल रहे हैं क्योंकि सड़क जो है नियमित तौर पे नहीं चल पा रही है, तो आप समाधान के तौर पे क्या चाहते हैं कि समाधान कैसे निकलेगा?
जी। नहीं। समाधान सर, ये समाधान तभी निकलेगा अगर मिल बैठ के समाज में आए, माने और समाज का मानना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा ज़मीन तो ऐसी नहीं है कि ये कोई सरकारी है तो प्राइवेट लैंड है। अब अगर तानाशाही से तो तानाशाही से तो कोई नहीं देगा ज़मीन, ये तो आपस में सुलझा के मिल बैठ के अगर समाज चाहता है, ये भी चाहते हैं जिन्होंने कंप्लेंट की है, जो अपने एसडीएम के माध्यम से जो भी इन्होंने कंप्लेंट किया, हमारे पटवारी साहब आए थे, तभी समाधान होगा, अदरवाइज ऐसे समाधान कोई भी समाधान नहीं होगा। रोड निकल चुका है।
आप जो है अभी जो है युवावस्था में है, मैं आपसे खाली इतना जानना चाहता हूँ कि यदि विवाद ज़्यादा लंबा खिंचता चला जाए तो आपकी आने वाली या हमारी जो आने वाली पीढ़ी है वो हमें गालियाँ केवल मात्र देगी कि हमारे पीछे वाली पीढ़ी ने हमें छोड़ा क्या।
जी।
तो आप जो इस विवाद को सुलझाने के लिए अपने तरीके से क्या चाहते हैं कि किस तरह से हल निकले?
सर, मैं तो यही चाहता हूँ, अगर ये जीवन रेखा है, रोड एक जीवन रेखा है, तो हम यही चाहते हैं कि अगर ये भी लोग भी चाहते हैं तो ये भी ज़मीन दे फिर ये भी ज़मीन दे फिफ्टी फिफ्टी जो भी सरकारी तंत्र में अगर इस तरह से रोड ले जाना है, हमने पहले भी इसके लिए पैसा दिया हुआ है एक एक हज़ार रुपया दिया, फिर हमारे को राशियाँ और भी मिली तो ये भी फिर ज़मीन दे, ये भी फिफ्टी फिफ्टी ज़मीन दे फिर।
अभी जो रोड का, जो यहाँ पे रोड को लेकर विवाद चल रहा था, उसमें जो एंटी पार्टी जो आपके साथ जो है पक्ष और विपक्ष, दूसरे पक्ष की बात लेकर के हम आए हैं, सबसे पहले मैं जानना चाहता हूँ कि आपका नाम क्या है और कहाँ के रहने वाले हो?
सर मेरा नाम किशोरी लाल है मैं गाँव हाड़ाबोई का रहने वाला हूँ।
जी।
तो सर मैं इसके लिए ये है कि हमने जो है पाँच साल पहले रोड निकला हुआ है। हम तो सर यही चाहते थे कि अगर इसमें नॉर्मली अगर खुल जाए तो बहुत बेटर है क्योंकि दस पंद्रह लोग घर रह यहाँ पे रह रहे हैं। तो उसके लिए हम ये चाहते हैं भाई कि अगर प्रशासन से हम ये चाहते हैं भाई कि ये हमारे को खुलना चाहिए बाकी हमारा इसके लिए कोई उपाय नहीं है। इसमें सरकारी निधि से जो भी है इसमें पैसा लगा हुआ है एम बी बनी हुई है और एफिडेविट लोगों ने दिए हुए सर। तो मैं ये चाहता हूँ कि हम हम प्रशासन से हमारी ये मांग है कि हमारे को रोड मिलना चाहिए।
तो असल में विवाद किस बात को लेकर के?
विवाद सर कुछ नहीं है सर, विवाद ही है, इसके पीछे ही है, रोड के पीछे ही है।
जी।
हाँ जी।
तो अभी जो है जहाँ तक जो रोड जैसे हमने देखा और जहाँ पे आप जो अभी उससे पहले बातचीत कर रहे थे कि बंद पड़ा है, तो आप चाहते हैं कि जो पुराना जहाँ से रोड था वहीं से वहीं से बनना चाहिए।
जी सर। जी सर। जी सर। वहीं से चले सर, वहीं से जाए सर ये। ये जो पुराना जो हमारा जो जहाँ से निकला हुआ है, हम ये चाहते हैं कि वहीं से रोड चले, ठीक है जी। और वहाँ से सभी लोगों को जो है वहाँ सुविधा अच्छी तरह से मिल रही है।
इसी बात को लेकर के जब हमने आपका जो दूसरा पक्ष था उनसे बातचीत की तो वो कहीं ना कहीं ये कह रहे हैं कि जब जो है इसको ज़मीन को हमने एंबुलेंस रोड को लेकर के बातचीत हुई तो वहाँ पे कहते हैं कुछ मापदंड है पीडब्ल्यूडी के कि आठ फुट ज़मीन वो लोग दे रहे हैं, तो वो कह रहे हैं कि भाई आप जो है दो फुट दें, तो आपका उस पर क्या कहना है?
जी सर। जी सर। वो सर हमने पहले भी उसके बारे में हमारी बात हो चुकी है, पहले भी हमने प्रशासन से क्या नाम की है, इसमें पुलिस वगैरह जो भी यहाँ पे मौके पे पहुँची थी उस टाइम जो ये हमारा जो है हमने आगे जो कोर्ट पे वो क्या नाम किया हुआ है, वो जो प्रशासन करेगा वो हमारे लिए फाइनल है।
जी। जी। जी, धन्यवाद।
जी सर, thank you sir.
अभी जो समस्या है ये वैसी की वैसी ही बनी है, इसका समाधान आपकी नज़रों में क्या संक्षेप में कहें?
ये सवाल तो ऐसा है जी, हम चाह रहे हैं सभी मतलब फिफ्टी फिफ्टी कर दी जाए ज़मीन। अगर बारह फुट रोड निकालनी है तो हम छः फुट हम दे देंगे, जो भी नीचे तरफ के लोग हैं मुश्तरक खाते में है वो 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 दे देंगे छः छः फुट।
जी। जी।
ऊपरी तरफ वो लोग हैं जो भी है मुश्तरक खाते में उनके फैमिली के ओरे पर है, वो छः फुट वो दे दें।
जी।
तो मतलब आगे तक जहाँ तक रोड ले जाना है वहाँ तक उसी तरीके से हो।
धन्यवाद।
हम हम तो ये।
तो प्रधान जी आपका mynettv में स्वागत है। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपकी पंचायत का हमारे पास एक जो है अभी संज्ञान में रोड आया है बैंश गांव के लिए जो है, उसको लेकर के आपके पास क्या जानकारी है और क्या वो विवाद है?
सर विवाद तो आपको पता ही है, अभी तक सभी ने बता ही दिया आपको, जो भी आपको पूर्व में रहे हैं प्रधान उन्होंने भी बताया, जो हमारी स्थानीय जनता है उनसे भी आप अवगत हुए हैं।
जी जी। जी। जी जी।
तो अब जो जो इस वक्त का वो जो रोड निकला है, एक्चुअली वो मेरे टाइम का तो नहीं है और ज़्यादा मुझे उसके बारे में पता भी नहीं है।
जी जी। जी।
अब जो इनका डिस्प्यूट आपस में चला है तो अब जैसे पंचायत में वो सैंक्शन आई है उस रोड के लिए तो हम उसको कर पाने में असमर्थ है क्योंकि हमें वहाँ पर लीगल नोटिस जारी हुआ है।
जी जी। जी।
जो वहाँ की जो लेडीज़ है जिसकी वहाँ ज़मीन है, जहाँ से पहले ही रोड गया है आगे, तो उन्होंने जो हमें लीगल नोटिस जारी किया है पंचायत के लिए, हमारे ब्लॉक के लिए भी और डीसी ऑफिस के लिए भी।
जी। जी।
तो उस वजह से जो है हम वहाँ पर काम नहीं कर पा रहे हैं।
जी, मतलब कुल मिला के कानूनी प्रक्रिया के कारण आप उसमें काम नहीं करवा पा रहे हैं।
जी जी।
तो अभी तक जो है ये रोड की स्थिति क्या है कि मतलब ये रोड जो है पंचायत के पास है या नहीं है?
सर एक्चुअली रोड तो पंचायत वालों ने ही निकाला है, उस पर खर्चा हुआ है, खर्चा तो सरकार का हुआ है, लेकिन अब वो उस वजह से हम काम करने में वहाँ असमर्थ।
जी जी।